आज हम आपको बताएंगे एक ऐसा अचूप नुस्का जो 400 साल पुराना 420 का लिखा सुस्रु जी का चरक समीता में जो लिखा है सुस्रु समीता में लिखा है वह नुसका आपको बढ़िया नींद को लाने का और सुबह आपको ताकत देने का यहां दोनों काम करेगा यहाँ आपको नींद भी अच्छी दिलाएगा रात में और सुबह आपको ताकत भी बहुत देगा कि आप ये जीवन रूपी युद्ध के लिए मजबूती से उतर पाएं बहुत अच्छा नुसका ऐसा थी हो अच्छा मानना है कि आपको अपने जो हिंदुस्तान की साइंस बहुत विक्सित साइंस थी पहले आज भी आज विमान तक जो पुराना विमान ता वहां तक मिल ला है पुरानी साइंस थी जो पुल बनेते नदियों के नीचे वहां आज तक पाए जा रहे हैं उसको नासा अपनी सेटिलाइट से देख रहा है अमरीका का कि जो है यह पुल वास्तम में मौजूद है तो इतनी बड़ी साइंस थी उस समय इतनी जड़ी बूटियां अयरुवेदा था इतनी बड़ी साइंस यह थी तो हमें इसका लाब लेना चाहिए आप इस नुसके को जरूर करिए यहाँ दो काम करेगा आपको ताकत भी दे देगा बहुत जादा और आपको रात में बढ़िया नीन भी दे देगा और यहाँ ऐसी चीजे हैं जो आपके घर पे उपलब्ध हैं इसको आप कर सकते हैं पेश है आपके सामने साथियों वहाँ चुक नुसका जो आपको रात में बहुत बढ़िया नीन दिलाएगा और इस नुस्के को साथियों कहते हैं मून मिल्क मून मिल्क mean रात में पीने वाला नुसका रात में पीने वाला दूद बहुत ही आसाने साथियो आपको थोड़ा सा पहले एक सौसर में पानी लेना है उसमें भगवने में पानी लेना है उटेंसिल में थोड़ा सा यानि की एक कप एक कप पानी में आपको थोड़ी सी हल्दी डाल देनी है उस हल्दी को आपको पांच मिनिट बॉइल करना है ध्या मिल्क इसको थोड़ी सी जालकी या सिनेमन बहुत थोड़ी सी एक छोठा चंब चोठा उसका भी एक छोठाई phẩu वहाँ cinnamon आपको डाल देनी है आपको उसमें थोड़ी सी काली मिर्च डाल देनी है चार छे काली मिर्च डाल देनी है आपको उसमें थोड़ा सा coconut oil डाल देना है coconut oil skin के लिए बहुत अच्छा होता है गरी का तेल आपको थोड़ा सा उसमें गरी का तेर डाल देना है और आपको उसमें थोड़ी सी अद्रक डाल देनी है सब कुछ बहुत थोड़ा थोड़ा डालिएगा क्योंकि एक दिन में कुछ नहीं आपको ये लगातार तो थोड़ी सी आपको उसमें अद्रक डाल देनी है और शेहट डाल देना है इतनी चीजों को आपको उस दूद में डाल देना है दूद को आपको 15 मिट उबाल लेना है बॉइल कर लेना है और उसके बाद आपको आदा घंटा उसको रख देना है और आदा घंटा रखने के बाद साथियों उस दूद को आप रात में पी लीजिए आदा गंटा या पंदर मिट उत्ते में वो ठंडा भी हो जाएगा उत्ता ही वो रखा रहेगा फिर आप उसको थोड़ा सा हिला लिए थोड़ा सा मिक्स शफल कर लीजिए अलट पॉलट जिसे कहते हैं पुराने लोग करा करते थे इसको उठाल उठाल कर लीजिए कहा जाता है इसको हम लोग क्या है उतर पुदेश में तो फिर आप इस दूद को पी लीजिए आप इस दूद को एक महिना पीजिए आपको सरीर की कोई भी मैं दूसमें पढ़े हैं रिक्итा ढूती हो कोई भी कंपलेंट होगी सारे कंपलेंट की तर्थ तर्थ हो भी तो आपको जितना भी बिस्टर्बिंग सिलीप होगी जितना भी सिलीप आपकी डिस्टर्ब हो रही होगी वहां बहुत अच्छी हो जाएगी और आपको सुहानी और डिप्रिसिंग नीद आएगी ताकि आप इस जंग के लिए सुभा यह जो युद्ध है जिसका नाम है जीवन इस जीवन की जंग के लिए आप हमेशा त्यार हो जाएं आप इसको करिएगा सातियों बहुत कठिन नहीं है आपको लग रहोगा 5-6 चीज़े हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह 5 चीज़े आपके घर पे मौझूद हैं दूद आपके यां रोज आता है हल्दी में खाना र बहुत कठिन काम नहीं है आप इसको करिए इसको पीजे और सुहानी नीन सोईए तकि सुबह की जंग पे आप उर्जा के साथ लड़ चुके यहां जो ड्रिंक है यहां जो मून मिल्क है जो 400 BC में सुसूरुद जी ने लिखाता जो चरक संभिता में लिखा हुआ है सुसूर इस चैनल का फार्मूला करिए ना करिए वैसे तो सब साथ ही अपनी टीम है लेकिन एक आद लोग जो क्रिटिक है मैं उनको भी कहूंगा कि आप इसको भी करिए और आप देखिए आपको किता लाब मिलेगा आपको किती बड़ी हनींद आएगी कमेंट पूर्सें लिखिए और कोई क्वेरी हो साथ ही हो तो मारे वाट्साइप या यूटूब नंबर पे आप अपनी क्वेरी बेज सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपकी जब बात का सदो चनल जवाब दे पाए वीडियो साथ ही हो मेहनद से बनता है पढ़ाई करने से बन कियेगा आपका साथ यूटी देर हमाएं साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद प्दोटी सिर्गेर आपका उआजड छोओं बात क éénया हो में क्विश यूट से बनता है झाला हो यूत च sìर बनता है, जड़त खाएं पताए रह को आपकी जड़ियो यूदूदीA साथüne के बनता है कर दो कर दो